स्वाम अलेकूम वैलकम टू मैं चानल कुकिंग इजिया आज मैं आपके लिए लाए हूँ वाइट चिकन चीजी क्रीमी पास्ता जो वाइट सॉस में बनता है बहुत टेस्टी और मज़िदार होता है एक बार मेरी रेसिपी जरूर त्राइ करना आपको जरूर पसंद आएग इंशाल्ला वाइट चिकन चीजी क्रीमी पास्ता सबसे पहले 200 ग्राम बॉइल की आवा पास्ता थ्री टीडी स्पून गारलिक चाप की आवा 100 ग्राम हो अटिक यॺं में वन कथ सुप्कॉन जरूर वाइल कंवो और यह नो टू टी स्पून ब्लाक टेट पाँ एक कर हम ओईल लेते हैं चॉप कियावा गार्लीक दाबते हैं सबसे पहले चिकन दालते हैं इसको अच्छे से बूल लेते हैं डार्लिक में ओल में इसका थोड़ा कलर चेन्ग अनितर बूलते हैं वन टी स्पून सॉल्ट कलर चेंज हो गया है चिकन का गार्लीक का अब ओनियन डालते हैं गाजर डालते हैं इसको पांच मिट पकने रेते हैं ब्लाइक पेपर पाउडर चिली फ्लेक्स हो रही गया है नूँ ब्लाइक पेपर केपसिकंप इसको भी एक मिल्ट ही भूनते हैं इसको भी जादा नहीं भूनना है का भी खुण जास सुपटा बॉइल के अवा पास्ता सब कच्छे से निख्स करते हैं एक मिनट के यह अब हम प्यान में सब्सक्राइब लेते हैं इसे तो बटर में इतने अच्छे से में देखो मिक्स करते हैं एक पेस के तर अच्छे से मिक्स करके बनाते हैं देखो ऐसे बना रहा है इसमें कोई पेस की तरह बनाया है अब इसमें हम हाफ लिटर मिल्क दालते हैं और इसको हिलाते रहना है स्लो फ्लेम पे बनाना है यह बहुत जल्दी थीक होता है देखो कितने जल्दी थीक हो रहा है तो इसको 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 स्लो फ्लेम पे ही पतना है अब हम इसमें 3 चीज स्लाइच दालते हैं इसको भी जल्दी से मिक्स करना है इसको जारा टैम नहीं रखते हैं यह वाइट सॉस है धुना जो मैंने लिया तह पहले हाफ उसमें डालता हां पिसमें डालता हाफ पास्ते मिंस डालते हाफ वास्त सॉस मिला यह वड्लोश क DV जा सॉसोच में अब हैं इस पास्ते में मिक्स कर देते इं इसको एक मिनट के लिए ही रखना है पका के लिए अब मैंने एक हाप कप खेडर चीज टाला है आप चाहे तो एक कप डाल सकते हैं या हाप कप यह मेना पास्ता तयार है रहे दी चीजी क्रीमी वाइट सॉस पास्ता आप लोग एक बार जरू ट्राय कहते रहेंगे तो आप मज़ेडार और टेस्टी बनता है इस इंपल और इजी रेसीपिर आप लोग एक बार जरू ट्राय करना मेरी रेसीपिर पॉस्च पास्ता उसको है तो आप मेरी रेसीपिर आपको पसंद आई तो मेरे चैनल वीडियो को लाइक शिर्टी आप सुना है सब्सक्राइब जरूर करें अब वीडियो देखने के लिए थैंक यू जज़ा कर लाँ